बिना चावल को भिगोए हुए, बिना चावल को पीसे हुए आज हम बनाकर रेडी करने वाले हैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता। ये बहुत ज़्यादा मुलायम, सॉफ्ट बनता है और खा के बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप चावल का आटा लिया हुआ है। इसके अंदर थोड़ा सा कटा हुआ बारीक प्याज, थोड़ा सा टमाटर, थोड़ा सा शिमला मिर्च और थोड़ा सा हम डाल देंगे हरी मिर्च और एक चुटकी बेकिंग पाउडर। एक चुटकी हम डाल देंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ मेयोनीज़। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा इस नाश्ते के अंदर, तो मेयोनीज़ ज़रूर से ऐड कीजिएगा। इसके बिना भी बना सकते हैं, लेकिन अगर ऐड करेंगे तो एक अच्छा सा टेस्ट मिलेगा आपको। और अब यहाँ पर एक चौथाई कप के करीबन हम पानी डाल लेंगे। पानी आपको एक ही बार में नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके आपको पानी इसके अंदर डालना है और अच्छे तरीके से घोल को चलाते हुए रेडी कर लेना है। तो बस इस जो ये वाली जो घोल है ना, इसकी इसी तरीके से कंसिस्टेंसी हमको चाहिए। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक आप पहले भी डाल सकते हैं, मैं अब भी यहाँ पर नमक डाल देती हूँ स्वाद अनुसार और इसे अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश धनिया पत्ता डाल देंगे। इसमें आप जो सब्जियाँ मतलब पसंद करते हैं ना वो डाल सकते हैं और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी बनता है ये वाला नाश्ता। अच्छे से मिक्स कर दिया और इसे अब हम एक मिनट के लिए साइड में रहने देते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक मिनट के लिए। ज़्यादा देर इसे हमें नहीं रखना है। एक मिनट में ये होगा कि जो चावल के कण होते हैं ना पिसे हुए, वो अच्छे तरीके से फूल जाएंगे और ये नाश्ता बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर रेडी हो जाएगा। तो इसे रख देते हैं साइड में। एक मिनट हो गया है, फिर एक बार हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो चलिए अब इसे फटाफट से हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो तवा गर्म होने के लिए रख दिया था, थोड़ा सा हम इस पर तेल लगा देंगे और अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और अब गैस का फ्लेम हम रखेंगे बिल्कुल स्लो, यानी कि धीमा। धीमे फ्लेम पे ही इस नाश्ते को हमें बना करके रेडी कर लेना है। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे बैटर डाल दिया है और अच्छे से इसे फैला देना है और अब इसे अच्छे तरीके से हमें पकने देना है। इसे पकने में आ, कम से कम डेढ़ से दो मिनट का समय लगेगा। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बबल दिख रहे हैं ना, और किनारे अच्छे से ड्राई होना स्टार्ट हो गए हैं। जब अच्छे तरीके से ये अच्छे तरीके से पक जाएगा ना तो बिल्कुल तवा छोड़ देता है इस तरीके से। तो अब इसे हम अच्छे से मतलब कि पलट देंगे। ये देखिए, तो हमने एक साइड से पलट दिया और कितना अच्छा कलर जो वेजिटेबल्स हमने ऐड किए हुए हैं ना, बहुत ही प्यारा लग रहा है ना दिखने में। दूसरे तरफ से भी इसे इसी तरीके से हम पकने देंगे। तो यहाँ पर ये अच्छे तरीके से पक चुका है, बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। तो बस अब इसे हम निकाल लेते हैं। ये देखिए, बहुत ज़्यादा मतलब ऊपर का जो लेयर होता है ना हल्का सा क्रिस्पी होता है और अंदर से उतना ही सॉफ्ट होता है ये। तो चलिए अब इसे हम प्लेट में रखते हैं और एक और भी एक और मैं आपको बना करके दिखाती हूँ फटाफट से। तो सेम अब हम तेल पे तेल तवे पे थोड़ा सा डाल देंगे, इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और जो बैटर है वो दो चम्मच डाल देंगे। आप इसे बड़ा छोटा अपने हिसाब से बना सकते हैं और इसे फैला देंगे। एक तरफ से अच्छे से पकने देते हैं और अब इसे पलट लेते हैं, दूसरी तरफ से अच्छे से पकने देंगे।
तो ये अच्छे तरीके से पक चुका है, इसे भी हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने नाश्ता बनाकर रेडी कर लिया है, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो एक बार ज़रूर आप इसे ट्राई कीजिएगा, पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए।